दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Diploma Holders पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रेल विकास निगम लिमिटेड की जॉइंट वेंचर कंपनी की तरफ से डिप्लोमा और बी बी टेक वालों के लिए अप्रेंटिस के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल इंजीनियर्स एलिजिबल रहेंगे, फ्रेशर्स एलिजिबल हैं, आपकी डायरेक्ट भर्ती रहेगी। और क्या बताया गया है इनके ऑफिशियल नोटिस में, उसमें आगे जाने से पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका Indian port rail and ropeway corporation limited की तरफ से 30 अगस्त को निकाला गया है। यहाँ पर आप लोग नोटिफिकेशन नंबर देख सकते हैं। ये कंपनी आपकी जॉइंट वेंचर है मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग और रेल विकास निगम लिमिटेड का। फिलहाल यहाँ पर आप लोगों के लिए अप्रेंटिस के लिए वैकेंसी आई हुई है, जहाँ पर बी बी टेक और डिप्लोमा वाले अप्लाई कर सकते हैं। बात कर लेते हैं आपकी वैकेंसी डिटेल के बारे में। तो पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है सिविल इंजीनियर्स के लिए। यहाँ पर बी बी टेक वालों के लिए चार पोस्टों पर वैकेंसी है और डिप्लोमा वालों के लिए यहाँ पर चार पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है सिविल इंजीनियरिंग में, आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स के लिए। अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, आप लोग यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। लास्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है मैकेनिकल इंजीनियर्स के लिए। अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, आप लोग यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आपके मंथली स्टाइपेंड के बारे में। तो बी बी टेक वालों को मंथली स्टाइपेंड यहाँ पर दस हज़ार रुपये प्रति मंथ मिलने वाला है और डिप्लोमा वालों को मंथली स्टाइपेंड यहाँ पर आठ हज़ार रुपये प्रति मंथ मिलने वाला है। वर्क लोकेशन यहाँ पर आपकी ऑल ओवर इंडिया रहेगी। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आपकी अपर एज लिमिट के बारे में। तो अपर एज लिमिट यहाँ पर आपकी तेईस साल रहने वाली है और इसके साथ ही एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से यहाँ पर आपको एज रिलैक्सेशन मिलने वाला है। बात करें आपके अप्लाई प्रोसेस के बारे में, तो अप्लाई प्रोसेस यहाँ पर आपका ऑफलाइन रहेगा, लेकिन उससे पहले आप लोगों को नेक्स्ट पोर्टल पर अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना है और यहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन फॉर्मेट दिया गया है। इस एप्लीकेशन फॉर्म को आपको बहुत अच्छी तरीके से फिलअप करना है। इसके साथ में आपके जितने भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं उन सबको आपको सेल्फ टेस्ट करना है और आपको भेज देना है इनके ऑफिशियल एड्रेस पर। ये सभी डॉक्यूमेंट आपके 20 सितंबर तक इनके ऑफिशियल एड्रेस पर पहुंच जाने चाहिए। अगर आप इन पोस्टों के लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, आप यहां पर अप्लाई कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।